Good morning students, welcome you. I am Natthu Singh, physics BSc part third के विद्यार्थियों का इस क्लास में स्वागत है। आप सभी विद्यार्थियों से बीच-बीच में मुलाकात हुई है एग्जाम्स के दरमियान। इसमें आप विद्यार्थियों में से बहुत सारे विद्यार्थियों के मेरे पास में मैसेज भी मिले कि परीक्षाएं हैं, तो इन परीक्षाओं के हिसाब से कुछ थोड़ा सा ब्रीफ में रिवीजन के रूप में पढ़ा दिया जाए। अब चूंकि आपकी परीक्षा शायद पाँच तारीख को है, पाँच सितंबर को, अक्टूबर को, तो पाँच अक्टूबर के लिए आज आप गणित का पेपर करने के बाद में गैप रहेगा एक दिन का, और उस पीरियड में आप Quantum Mechanics की पांचों यूनिट्स को आप ठीक से पढ़ लें। रिवीजन के हिसाब से यूनिट फर्स्ट की अगर हम बात करते हैं तो यूनिट फर्स्ट Quantum Mechanics के प्रमाणीकरण से संबंधित यूनिट है कि Quantum Mechanics की ओर हम लोग क्यों पहुंचे। इसके प्रमाणीकरण के लिए, एविडेंसेस के लिए पहला टॉपिक होता है विद्युत चुंबकीय तरंग। आप लोग पिछले क्लासों में भी पढ़ चुके हैं, स्पेक्ट्रम के बारे में पढ़ चुके हैं, विद्युत चुंबकीय तरंगों का स्पेक्ट्रम जो तरंग दैर्ध्य लैम्डा और आवृत्ति न्यू के एक क्रम के अनुसार तरंगों का निरूपण होता है। इसका दूसरा टॉपिक कृष्णिका होता है कि कृष्णिका में रेडिएशंस, विकिरणों का उत्सर्जन होता है, विकिरणों का अवशोषण होता है, और ये विकिरणों का उत्सर्जन और अवशोषण तरंग दैर्ध्य लैम्डा या आवृत्ति, इन दोनों के संगत किस प्रकार से व्यवहार करता है उत्सर्जन की क्षमता के लिए। और इसमें हम ये देखते हैं कि क्लासिकल थ्योरी में लो वेवलेंथ रीजन या हाई फ्रीक्वेंसी रीजन दोनों में अथवा इसके विपरीत, एक केस में वीन का विस्थापन नियम काम करता है, दूसरे में रेले जीन्स का नियम काम करता है। आप उनकी डेफिनेशंस को देख लें, उनके न्यूमेरिकल्स की आवश्यकता नहीं है, तो इनको आप केवल डेफिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से और इनका मैथमेटिकल फार्मूला ये आप देख लें कृष्णिका के स्पेक्ट्रम के बारे में। कृष्णिका का स्पेक्ट्रम क्या है उसके कुछ चार पांच बिंदु मैंने आपको बताए हैं। रेले जीन्स का नियम, वीन का विस्थापन का नियम, और इन दोनों नियमों में केवल एक ही गुण का अध्ययन होता है। वीन का विस्थापन का नियम इस तरह से होता है, तरंग दैर्ध्य की बात करें या विस्थापन की बात करें, सॉरी आवृत्ति की बात करें तो ये हमें करैक्टरिस्टिक इस तरह से मिलते हैं। ये उत्सर्जन की क्षमता है ई लैम्डा और लैम्डा के बीच में, या फिर हम इसको आवृत्ति के रूप में ले लें तो इसमें ये एक बार जैसे जैसे लैम्डा बढ़ता है ये बढ़ता है और उसके बाद में ज़्यादा लैम्डा पर आकर के उच्च तरंग दैर्ध्य परास पर आकर के कम होने लगता है। दो चीज़ें हैं, या तो ये बढ़ता ही जाना चाहिए या फिर ये इस तरह से घटता ही जाना चाहिए। इन दोनों ही तथ्यों को क्लासिकली एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता और इस कारण से Quantum Mechanics की आवश्यकता हुई और Quantum Mechanics में प्लांक थ्योरी का डेवलपमेंट हुआ। प्लांक थ्योरी पर आधारित प्लांक की अवधारणा और इससे संबंधित मैथमेटिक्स भी मैंने आपको करवाई थी। ये चीज़ें आप देख लें। इसके अलावा इस यूनिट में मैंने आपको एक तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में, प्रकाश विद्युत प्रभाव, कॉम्पटन प्रभाव और अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, इन तीन बिंदुओं को मैंने आपको छांट के इसको थोड़ा सा डिस्क्राइब मैं करूंगा, आपको रिकॉल करवाऊंगा। आप लोग पढ़ चुके हैं इन सबको। तो इनमें पहला है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, प्रकाश विद्युत प्रभाव। विद्यार्थियों आप लोग जानते हैं इस तरह से कि जैसे कोई पदार्थ है और उस पदार्थ की सतह पर एक निश्चित आवृत्ति, ध्यान रहे निश्चित आवृत्ति न्यू का प्रकाश यानी कि उसके फोटॉन्स आपतित होते हैं और ये फोटोन यहाँ इस धात्विक पदार्थ हो सकता है उसकी सतह के इलेक्ट्रॉन से ये अवशोषित होंगे और इलेक्ट्रॉन ऊर्जा लेकर के इससे बाहर निकल जाएगा। इस प्रोसेस का नाम होता है प्रकाश विद्युत प्रभाव। इसमें जो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते हैं इनको नाम दिया जाता है फोटो इलेक्ट्रॉन, फोटो इलेक्ट्रॉन। और अगर हम कोई एक्सपेरिमेंट डेवलप करते हैं, उस एक्सपेरिमेंट की धारा इन इलेक्ट्रॉनों से बहे तब उस धारा का नाम होता है फोटो करंट, फोटो धारा या प्रकाश विद्युत धारा, ये नाम होंगे। तो ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है। इस फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को डिटेल में हम यहाँ पर थोड़ा सा देखें तो पहली चीज़ तो इसकी आएगी डेफिनेशन, कि परिभाषा क्या है प्रकाश विद्युत प्रभाव की परिभाषा, ये डेफिनेशन। जब किसी धातु की सतह पर एक निश्चित आवृत्ति, ध्यान रहे निश्चित आवृत्ति शब्द बोल रहा हूं मैं, निश्चित आवृत्ति या इससे अधिक, निश्चित आवृत्ति से अधिक आवृत्ति का प्रकाश डाला जाए तो इसकी सतह से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होते हैं। इस प्रक्रिया को फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहा जाता है, जिसका कि ये मैंने आपको ये बताया है। इसके दो हमें मेन करेक्टर्स प्राप्त होते हैं। पहला करेक्टर कि एक तो आवृत्ति का प्रभाव क्या है और दूसरा है इस प्रकाश की तीव्रता। तो एक तो आवृत्ति न्यू और दूसरी होती है तीव्रता। दोनों का सिर्फ आप याद रख लीजिए कि आवृत्ति से एच न्यू बनता है, एच न्यू ऊर्जा होती है। आवृत्ति ज़्यादा बढ़ेगी, न्यू ज़्यादा बढ़ेगा, एच न्यू बढ़ेगा, एच न्यू बढ़ेगा तो ये ऊर्जा बढ़ेगी। तो फोटो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा निर्भर करेगी आवृत्ति पर, लेकिन कितने इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होंगे, इलेक्ट्रॉनों की संख्या निर्भर करेगी तीव्रता पर। ये दो शब्द हैं, इनको आप ठीक से अपने दिमाग में बैठा लें कि आपतित फोटोन की आवृत्ति बढ़ने से उत्सर्जित फोटोन इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा बढ़ती है, और दूसरा बिंदु यह है कि आपतित फोटोन यानी कि प्रकाश की तीव्रता बढ़ने पर, तीव्रता बढ़ने पर पदार्थ की सतह से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ती है, और जब संख्या बढ़ेगी तो धारा बढ़ेगी, इसलिए हम कहेंगे कि प्रकाश विद्युत धारा प्रवाहित होने लगती है और प्रकाश विद्युत धारा का मान अधिक हो जाएगा। तो ये आपतित प्रकाश यानी कि फोटोन की तीव्रता वृद्धि से फोटो इलेक्ट्रॉन की संख्या में वृद्धि होगी और जिससे फोटो करंट में वृद्धि होगी। दूसरी चीज, अगर आपतित प्रकाश यानी कि फोटोन की आवृत्ति न्यू में वृद्धि होगी तो उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी ऊर्जा में वृद्धि होगी। उक्त दोनों तथ्य ही Quantum Mechanics को जन्म देते हैं। क्योंकि हमारा एम क्या है, Quantum Mechanics की ओर आना, जन्म देते हैं। चिरसम्मत सिद्धांत तीव्रता बढ़ने पर इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा को बढ़ाना चाहिए, ऐसा प्रायोगिक रूप से स्पष्ट स्पष्टीकरण नहीं होता कि अगर तीव्रता बढ़ेगी, ये तीव्रता बढ़े तो यहाँ इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा भी बढ़नी चाहिए, ये तथ्य क्लासिकल है, चिरसम्मत है, लेकिन ऐसा नहीं होता। तो इस तथ्य को समझाने के लिए हम फिर Quantum Mechanics की ओर आते हैं और Quantum Mechanics के रूप में इसको आइंस्टीन ने एक्सप्लेन किया था। तो ये आइंस्टीन की अवधारणा से हम इसकी बात करते हैं कि इसका एक्सप्लेनेशन किस तरह से होगा। तो आइंस्टीन एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन जो कि 1905 में मिला हमें कि आपतित प्रकाश जिसको हम क्वांटा कहते हैं या फोटोन कहते हैं, उसकी ऊर्जा E is equal to H nu होती है। एच प्लांक का नियतांक जिसका मान आप जानते हैं six point six two into दस की power minus thirty four joule into second, इस तरह से होता है।
कार्यफलन, वर्क फंक्शन, तो धातु के पृष्ठ से जस्ट बाहर निकलने की आवश्यक न्यूनतम ऊर्जा को कार्यफलन कहा जाता है। क्योंकि जैसे मान लिया जाए कि ये पेपर है और पेपर की सतह से ही इलेक्ट्रॉन निकालें तो पहले ऊर्जा दी जाएगी, और जब तक ऊर्जा देकर के इलेक्ट्रॉन स्टिमुलेट होगा और ये निकल के जस्ट इसके बाहर की पोजीशन में आएगा, यानी कि उसको उत्तेजित करने की जो न्यूनतम ऊर्जा है उस ऊर्जा का मान होता है कार्यफलन। अब अगर उस ऊर्जा से थोड़ी सी भी ऊर्जा ज़्यादा मिल जाएगी तो इलेक्ट्रॉन सतह से बाहर निकल जाएगा। तो ये कार्यफलन होता है phi is equal to H nu zero, इसको डब्ल्यू जीरो से भी निरूपित करते हैं, और न्यू जीरो को कहा जाता है दहली आवृत्ति। यहाँ एक डेफिनेशन आधे नंबर में ये भी पूछी जा सकती है कि दहली आवृत्ति की परिभाषा क्या है। तो जब किसी धातु की सतह पर आपतित प्रकाश हो, फोटॉन्स हो, और उनकी एक वह न्यूनतम आवृत्ति जो इलेक्ट्रॉन को उसके पृष्ठ की सतह से जस्ट बाहर निकालने की स्थिति उत्पन्न कर दे, उसे हम दहली आवृत्ति कहेंगे। तो ये दहली आवृत्ति है। अब आइंस्टीन ने जो इसको एक्सप्लेन किया है वो एक क्वांटम सिद्धांत के आधार पर एक्सप्लेन किया है कि आपतित फोटोन, जिसको अपन एक फोटोन कह दें, क्वांटा कह दें, और उसकी ऊर्जा, तो उसकी ऊर्जा जब आएगा तो वो ऊर्जा धातु की सतह पर इलेक्ट्रॉन को मिलेगी, और इस इलेक्ट्रॉन को पहली चीज तो उस ऊर्जा का एक भाग, ऊर्जा का एक भाग कार्यफलन के रूप में होगा और ऊर्जा का दूसरा भाग गतिज ऊर्जा के रूप में होगा। इसका मतलब H nu is equal to phi plus एक बटे दो एम वी जीरो या एम वी मैक्सिमम स्क्वायर। ये काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा, और ये इसका कार्यफलन। सो एच न्यू जीरो ये वैल्यू कार्यफलन के रूप में होगी, और वी मैक्सिमम ये अधिकतम वेग, इलेक्ट्रॉन का अधिकतम वेग होगा जो इसकी सतह से बाहर निकलने वाले इलेक्ट्रॉन होंगे। तो यहाँ से काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू, इसका पक्षांतरण करेंगे, H nu minus H nu zero, nu H constant आ जाएगा। ये है इसका एक एक्सपेरिमेंट है जिस एक्सपेरिमेंट से भी हम इसको एक्सप्लेन करते हैं। और इस एक्सपेरिमेंट में एक विसर्जन नली होती है विसर्जन नली जिसमें ये कैथोड, एनोड और कैथोड पर आपतित पराबैंगनी प्रकाश, ये इस तरह से आपतित हो। कैथोड ऋणाग्र होता है, एनोड धनाग्र होता है। यहाँ पर जब फोटॉन्स इधर आपतित होंगे जिनकी ऊर्जा एच न्यू है, ये कैथोड यानी कि धातु की सतह पर आपतित होंगे, धातु के इलेक्ट्रॉनों को मिलेंगे और ये इलेक्ट्रॉन ये इस तरह से इसमें से उत्सर्जित होकर के ये गति करेंगे। इनको ऊर्जा हाफ एम वी स्क्वायर इस एच न्यू ऊर्जा से प्राप्त होगी और ये गति करते हुए एनोड तक पहुंचते हैं। पॉजिटिव है, आकर्षण मिलेगा और आकर्षण के कारण ये सर्किट कंप्लीट होगा तो इसमें धारा प्रवाहित होगी और ये धारा माइक्रो एम्पियर के रूप में हम मेजर करते हैं। इस धारा को फोटो करंट यानी कि प्रकाश विद्युत धारा कहते हैं। अब थोड़ा सा हम इसमें उल्टा देखें कि इस ए सिरे को पॉजिटिव कर दें जो मैंने लाल स्याही से लिखा है और बी सिरे को नेगेटिव कर देते हैं, तो ये करते ही धारा की दिशा उल्टी होगी और धारा की दिशा उल्टी तब होगी जबकि इलेक्ट्रॉन यहां से यहां तक पहुंचे। लेकिन इस परिस्थिति में आप देखिए कि जब इसको हम पॉजिटिव करेंगे तो ये पॉजिटिव बन जाएगा, ये नेगेटिव बन जाएगा लाल स्याही से, और ये जब पॉजिटिव होगा इलेक्ट्रॉन नेगेटिव होता है तो ये इससे आकर्षित होगा, इधर यहां इसका प्रतिकर्षण होगा तो ये इलेक्ट्रॉन यहां नहीं जा पहुंच पाएंगे। लेकिन जिनकी ऊर्जा ज्यादा है वो तो पहुंच जाएंगे और वो पहुंच जाएंगे तो इसमें धारा प्रवाहित होगी। आप यहां वोल्टता बढ़ाएंगे, प्रतिकर्षण ज्यादा बढ़ेगा तो इनके लिए पहुंचना मुश्किल हो जाएगा, लेकिन फिर भी अगर ऊर्जा ज्यादा है तो पहुंचते जाएंगे और एक निश्चित वोल्टता पर जाकर के इलेक्ट्रॉन का पहुंचना रुक जाएगा। इस वोल्टता का नाम निरोधी विभव कहा जाता है, स्टॉपिंग पोटेंशियल कहा जाता है। तो ये इस प्रकार से निरोधी विभव होगा। तो यहाँ इस चीज को अपन इस वे में एक्सप्लेन करते हैं कि जैसे ए नेगेटिव और पॉजिटिव होता है, पहली स्टेप है, आकर्षण होगा आप इधर से और ये एनोड पर आसानी से पहुंचेंगे, वोल्टता बढ़ेगी, धारा भी बढ़ेगी। और ये परिस्थिति ग्राफ में आप देखिए यहां से है जीरो से बढ़ने के बाद में जैसे जैसे वोल्टता बढ़ेगी धारा का मान बढ़ता चला जाएगा। आगे जाके ये सेचुरेशन आ जाएगा। सेचुरेशन आने का कारण ये कि जितने इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होंगे हंड्रेड परसेंट वो पहुंचते जाएंगे। आप चाहे कितना ही वोल्टता बढ़ा दें, जितने भी इलेक्ट्रॉन यहाँ उत्सर्जित होंगे वो सारे के सारे पहुंचते जाएंगे। तो इस कारण से ये धारा सेचुरेट हो जाएगी। लेकिन धारा शुरू में बढ़ेगी, क्यों बढ़ेगी? चूंकि वोल्टता बढ़ेगी तो आकर्षण बढ़ेगा।
मैं अभी दूसरी स्टेप बता रहा था, तो दूसरे स्टेप में मान लिया जाए कि वोल्टता हम जीरो करते हैं, कोई वोल्टता लगाए ही नहीं, और जब कोई भी वोल्टता नहीं लगाएंगे तो ये अपनी इस गति के कारण, हाफ एम वी स्क्वायर गति के कारण भी इलेक्ट्रॉन पहुंचेंगे, धारा प्रवाहित होगी, और ये धारा प्रवाहित होगी तो ग्राफ में ये स्थिति आएगी, ये वाली स्थिति यहाँ पर, ये जीरो वोल्टता पर, ये जीरो वोल्ट था और इसके संगत धारा का मान ये होगा। लेकिन अगर हम नेगेटिव डायरेक्शन में जाते हैं, नेगेटिव अप्लाई करते हैं, वोल्टता को उलट दिया जाए, तो फिर धारा धीरे धीरे कम होते होते इस पॉइंट पर आकर के शून्य हो जाएगी। इस विभव को, इस वी जीरो विभव को हम नाम देते हैं माइनस वी जीरो विभव को निरोधी विभव। तो ये इसकी डेफिनेशन भी एग्जाम में पूछ ली जाती है, ये निरोधी विभव, इसकी डेफिनेशन भी एग्जाम में पूछ ली जाती है। तो ये प्रकाश विद्युत प्रभाव, इसके नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन में चूंकि निरोधी विभव संगत होता है कार्यफलन के, इसकी वैल्यू ई वी जीरो यानी कि इसका मान एच न्यू जीरो के बराबर। तो इस आइंस्टीन की जो इक्वेशन थी उसमें इसकी वैल्यू पुट कर देते हैं, ये माना जाएगा, ये एक स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन होगी जिसमें y की वैल्यू वी जीरो यानी कि हम इस एक्सिस पर y ले रहे हैं, y और इधर हम ले रहे हैं x, y और x, तो यहाँ वी जीरो y में, x में हम ले रहे हैं न्यू, न्यू x की ओर, और यहाँ m slope जिसका मान h अपॉन ई, तो ये तो पॉजिटिव है इसलिए बढ़ेगा, और c कांस्टेंट का मान माइनस में है इसलिए ये माइनस की ओर आएगा। तो ये वैल्यू, ये एक स्ट्रेट लाइन प्राप्त होती है। तो विद्यार्थियों ये एक ब्रीफ था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में। ओके, नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको कॉम्पटन इफेक्ट के बारे में बता देता हूँ।